लेकिन तूने पूरे इंडिया का दिल जीता है और मेरे लिए तो तू हमेशा से ही विनर रहा है और बिग बॉस ने मुझे बहुत कुछ दिया उसमें से खास तेरे जैसा दोस्त मिला मुझे अगर इस सीजन में तू नहीं होता तो मेरी जर्नी बहुत मुझे हो जाती शायद और उमीड है कि हमारी दोस्ती हमेशा ऐसे ही रहेगी जी हैं दोस्तों ये emotional post जो है ये किसी और ने नहीं बलकि फुकरा इंसान की सबसे प्यारी दोस्त चुलबुली दोस्त मनीशा रानी ने की है जी हैं दोस्तों हाली में कुछ गंटों पहले ही मनीशा रानी ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर ये caption लिखते हुए एक वीडियो शेर किया है और इस वीडियो को देख कर फेंस की आँखों से हांसुच लगा है दरसल दोस्तों होस्पिटल का सीन है और यहां पर फुकरा इंसान अपने बेट पर लेटे हुए है और पूरी फेमिली भी मौजूद रहती है तब ही यहां पर होस्पिटल का दरवाजा खुलता है और यहां पर एंटरी होती है मनीशा रानी और उनके पिटाजी की जी हैं दोस्तो जैसे ही गेट खुलता है तो यहां पर फुकरा इंसान उनकी आंके फटी की फटी रे जाती है जी हैं दोस्तो वो एक तो बिमारी के वज़े से परिशान थे उनके छेरे पर जो मुस्कान आती है वो देखकर फैंस की आंके भीग गई जिन दोस्तों जैसे ही दरवाजा खुला मनीशा की एंट्री होती है मनीशा नशीदे आकर यहाँ पर फुकरा इंसान को गले लगा लिया और फुकरा इंसान की आँके पहुंचने लगी क्योंकि फुकरा इंसान परशान थे कहीं न कहीं मनिशा को देखके थोड़े इमोस्कल भी हो गए थे वहीं इसके बाद में मनिशा रानी फुकरा इंसान के बापा से मिलती है उनकी ममी से मिलती है सबसे बाते करती है और चुलबुली मनिशा को देखकर सभी के चेहरों पर जो इस समय मुस्कल गड़ी में थे उन सबी की छेरो पर मुस्कान आ जाती है वहीं फुक्रा इंसान भी अपनी प्यारी दोस्तको अपनी आखों के सामने देखने के बाद बहुत ही ज़ Hopkins नज़राते हैं वहीं दोस्तों इसके बाद में मनिशारानी काफी बतियाती है अपने दोस्ते काफी बातचीत होती है और इस बातचीत की बाद में मनिशा रानी यहाँ पर अपनी बेहनों से फुकरा इंसान को वीडियो कॉल भी करवाती है यह सीन देखने के बाद आज हर एक जो अभिशा के फैंस हैं उनकी आँखों से आंसुच लगा है क्योंकि दोस्तों मनिशा रानी जो है वो एकलोती अभी तक ऐसी कंटेस्टेंट है इस गर से जो की फुकरा इंसान से मिलने के लिए हॉस्पिटल तक पहुँच गई जियां दोस्तों इन दोनों की दोस्ती को किसी की नजर ना लगए ऐसी यहां शोशल मीडिया पर प्रात्नक ही जा रही है फैंस जो है वो इस स्टोरी को शेर करते हुए एक के बार एक बहुत ही अच्छे अच्छे कैप्शन्स लिख रहे हैं जिनको पढ़ने में काफी मज़ा रहा है और फैंस भी काफी एमोशनल है खिर दोस्तो मनिशा रानी ने तो घर के अंदर रहते हुए दिल जीता ही था लेकिन घर के बाहर आने के बाद भी मनिशा रानी ने हर किसी का दिल जीत लिया और दोस्तो शोचल मीडिया पर जिस तरीक एसे मनिशा रानी ने पोश्ट लिखी उसे देखने के बाद तो उनके फॉलोवर्स की संक्यावी दुगनी रफ़तार से बढ़ने लगी यह दोस्तो मनिशा रानी ने कहा कि तु भले ही ट्रोफी नहीं जीता हो लेकिन तुदे पूरे हिंदुस्तान का दिल जीत लिया और मेरे लिए तो तु हमेशा विनर रहेगा खिर दोस्तो आपको कैसे लगी इन दोनों की यह बोंडिंग अपनी राय हमें कॉमेंट में बताएं यह दि आप भी मनिशा रानी फुक्रा इंसान के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि बिग बहुत से जड़ झालो के बिदा झालो के लाइक करें लाइक के लाइक करें पर दोस्तों।